Hello everyone, welcome to our channel Visual Institute. अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इसको आप सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलिए। आज है 27 मई 2020 और आज का विजुअल थॉट है, सपना एक देखोगे मुश्किल हजार आएगी, लेकिन वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। तो इसी थॉट के साथ शुरू करते हैं हमारे Mathematics का lecture number 19, number system part 3। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, the least number by which one four seven zero, one thousand four hundred seventy must be divided to get a number which is a perfect square is. यानी कि एक ऐसा छोटा से छोटा नंबर जिसका अगर 1470 में हम डिवाइड करें, है ना, जिसको हम डिवाइड करें तो हमें एक परफेक्ट स्क्वायर मिलेगा। ये क्वेश्चन है, है ना। तो 1470 में हम किसका डिवाइड करें कि हमें क्या मिले, एक परफेक्ट स्क्वायर मिले। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर कि 1470 है ना, वो कौन कौन से फैक्टर से मिलके बना है वो हम पहले निकाल लेते हैं, तो उससे आसानी होगी कि इसमें किस किस का हम डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए हम यहाँ पे एक बात करते हैं 1470 की। तो 1470 में 2 का हम डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 735। फिर हमने डिवाइड किया यहाँ पे 3 का, तो हमें क्या मिलता है, 245। फिर हम डिवाइड करते हैं यहाँ पे 5 का, तो हमें क्या मिलता है, हमें यहाँ पे मिलेगा 49 और 49 यानी कि 77। ये हमने ऐसे डिवाइड कर लिया। तो यानी कि 1470 जो है वो इक्वल है किसके, two into three into five into seven into seven. Okay students, तो ये इन फैक्टर से मिलके बना है। अब मुझे ये बताओ कि 1470 में क्या डिवाइड करूँ कि मुझे परफेक्ट स्क्वायर मिले। तो आपको अगर ध्यान से देखो आप, तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे सेवन इंटू सेवन एक फैक्टर है, यानी कि इस two into three into five को मैं उधर लेके चला जाऊँ, यानी कि two into three six into five thirty. One four seven zero में 30 का अगर डिवाइड करूँ तो मुझे सेवन इंटू सेवन मिलेगा, यानी कि एक परफेक्ट स्क्वायर मिलेगा। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हुआ, ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा करेक्ट हुआ, यानी कि 30 मेरा आंसर यहाँ पर हुआ। ओके स्टूडेंट्स, फिर बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। तो सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, सेकंड क्वेश्चन है of three numbers the sum of the first two is 45। पहले दो नंबर का सम कितना है 45। The sum of the second and third is 55 and the sum of the third and thrice the first is 90। तो देखिए हम कह लेते हैं वो तीन नंबर है एक्स वाई जेड, एक एक्स है, एक वाई है और एक जेड है। फाइंड द थर्ड नंबर, हमें तीसरा नंबर निकालना है। ठीक है, तो पहले दो नंबर का सम कितना है 45, तो एक्स प्लस वाई कितना हो गया 45।
ओके, फिर कहा है सेकेंड और थर्ड इज 55, यानी कि वाई प्लस जेड कितना हो गया 55। फिर कहा है sum of the third and thrice the first, third और थ्राइस द फर्स्ट यानी पहले का तीन गुना, उनका सम कितना दे रखा है 90। ये तीन हमें इक्वेशंस यहाँ पर गिवन है और हमें क्या करना है, हमें वैल्यू निकालनी है जेड की। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर कि अगर मैं सेकेंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन को माइनस करूँ तो जेड से जेड क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो हमें वाई और एक्स में एक रिलेशन मिल जाएगा। फिर क्या होगा, इससे हम इस इक्वेशन और इन दोनों से मिलने वाले इक्वेशन को लेकर सॉल्व करेंगे तो हमें हमारा आंसर यहाँ पर मिल जाएगा। एक तो ये तरीका है, हम ऐसे ही फर्स्ट और सेकंड को भी माइनस कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट और सेकंड को यहाँ पर माइनस कर लेते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड को माइनस करते हैं तो हमें देखो क्या मिलता है, वाई से वाई हो जाएगा कैंसिल, तो क्या मिलेगा x minus z equals to forty five में से फिफ्टी फाइव गया, कितना मिला माइनस टेन। ठीक है, यहाँ से x की वैल्यू मुझे क्या मिल गई, माइनस जेड का मैंने ट्रांसफर किया तो मुझे मिला z माइनस टेन। ये हो गया मेरे पास क्या x। इस x की वैल्यू मैं इस थर्ड इक्वेशन के अंदर रख लेता हूँ तो क्या मिलता है देखिए, z प्लस थ्री एक्स यानी कि three into z minus ten equals to ninety, bracket खुला तो z plus three z minus thirty equals to ninety. अब आगे और ट्रांसफर करते हैं, माइनस थर्टी का ट्रांसफर किया तो प्लस थर्टी और जेड प्लस थ्री जेड कितना हुआ four z, four z equals to ninety plus thirty यानी वन ट्वेंटी, तो जेड की वैल्यू मिल गई वन ट्वेंटी बाई फोर यानी कि थर्टी हमारा यहाँ पर क्या हो गया आंसर। तो हमें जेड ही फाइंड करना था, तो जेड क्या हो गया थर्ड नंबर हमारा हो गया थर्टी। आई होप ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन आपको। जो हमें डाटा था उसके अकॉर्डिंग हमने इक्वेशंस लिखी और हमें इसे, हमने इसको सॉल्व कर दिया। फिर बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। हमारा तीसरा प्रैक्टिस क्वेश्चन है the sum of the squares of three numbers is 532, यानी कि तीन नंबर के स्क्वायर का जो योग है वो 532 है। तो हम मान लेते हैं एक्स वाई जेड है कोई तीन नंबर, तो उनका स्क्वायर करते हैं एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर, फिर इनको जोड़े तो हमें कितना मिलता है 532। ये हमारे पास डाटा गिवन है। फिर कहा है the ratio of the first and second as also second and third is three ratio two, यानी कि पहले नंबर और दूसरे नंबर का रेशियो तीन बट्टा दो है और दूसरे नंबर और तीसरे नंबर का रेशियो भी कितना है तीन बट्टा दो। ये हमें डाटा गिवन है। Find the first number then the first number क्या होगा, तो मतलब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो क्या करते हैं वाई और जेड भी हम एक्स के पदों में निकाल देते हैं, यहाँ रखते हैं, हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। तो वाई की वैल्यू मैं निकालूँ तो मुझे क्या मिलती है, यहाँ से ट्रांसफर किया तो मुझे मिला y equal to two x by three. यहाँ से जेड की वैल्यू निकालते हैं हमें क्या मिलती है टू वाई बाई थ्री, और y की वैल्यू हमने ऊपर निकाल दी x के पदों में तो वो यहाँ पे रखते हैं तो two by three as it is, और y की जगह क्या आ गया टू एक्स बाई थ्री।
यानी कि ये कितना हो गया, जेड की वैल्यू हो गई two into two four x by three into three nine. Okay students, तो अब ये वाई और जेड की वैल्यू इस इक्वेशन में हम पुट करते हैं। तो देखिए x square plus y square, y कितना है टू एक्स बाई थ्री का square plus z square, z कितना है फोर एक्स बाई नाइन का square equals to five thirty two. तो ब्रैकेट खोलते हैं, यानी कि स्क्वायर करते हैं तो क्या मिलता है four x square by nine plus sixteen x square by eighty one equals to five thirty two. फिर हमने किया इनका एलसीएम लिया तो देखिए नाइन एटी वन का एलसीएम हो गया एटी वन, तो ऊपर मिलेगा eighty one plus nine into four thirty six plus sixteen x square common, और ये कितना है फाइव थर्टी टू। तो एटी वन और थर्टी सिक्स कितना हो गया, हम इसको ऐड करते हैं एटी वन थर्टी सिक्स और सिक्सटीन को ऐड करते हैं तो हमें मिलता है three eight one nine nine three twelve and one thirteen divided by eighty one x square equals to five thirty two. Okay students, अब वन थर्टी थ्री और फाइव थर्टी टू कैंसिल आउट हो रहे हैं यहाँ पे, वो किस फैक्टर्स हो रहे हैं। अगर मैं वन थर्टी थ्री को फोर से मल्टीप्लाई कराऊँ तो मुझे क्या मिलता है, ये जो है वन थर्टी थ्री वो फाइव थर्टी टू से फोर टाइम्स कैंसिल आउट हो रहा है। फोर से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपको डायरेक्टली फाइव थर्टी टू मिल जाएगा। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, एटी वन का ट्रांसफर किया तो क्या मिल गया, देखिए एक्स स्क्वायर हो गया four into eighty one. Okay, दोनों तरफ रूट लिया तो फोर का रूट टू और एटी वन का रूट नाइन, यानी कि टू इंटू नाइन कितना हो गया हमारे पास, आंसर आ गया एटीन। यानी कि कौन सा ऑप्शन राइट हुआ, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमें राइट मिला। अब थोड़ा सा लेंथ ही था, लेकिन क्वेश्चन अगर देखा जाए तो लेवल इतना भी अच्छा ज़्यादा बड़ा नहीं था, ठीक ठीक क्वेश्चन था क्योंकि डाटा में गिवन थे, बस कैलकुलेशन थोड़ी इसकी लंबी हो गई। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। फिर हम बात करते हैं आज के आखिरी प्रैक्टिस क्वेश्चन की। तो हमारा आज का लास्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन है, if the product of two successive positive integers is seven four eight two, यानी कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल अगर सात हज़ार चार सौ बयासी है, then which is the greater integer, तो उनमें से जो बड़ा पूर्णांक है वो हमें निकालना है, ज्ञात करना है। तो अगर एक पूर्णांक x है तो उसका अगला क्रमागत क्या होगा, x plus one, successive x plus one होगा। इनका प्रोडक्ट हमें कितना दे रखा है, seven four eight two. Bracket खोलते हैं तो x into x, x square, x into one, x, seven four eight two का ट्रांसफर किया तो minus seven four eight two equals to zero.
अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो हम इसको सॉल्व करना सीख चुके हैं पहले। अगर कांस्टेंट नेगेटिव है तो एक रूट होगा प्लस का और एक रूट होगा माइनस का। एक्स का कॉफिशिएंट प्लस है मतलब माइनस वाला रूट बड़ा होगा और प्लस वाला रूट क्या होगा, छोटा होगा। ये हमें यहाँ तक मालूम है। फिर हमें वन के ऐसे एक्स का जो गुणांक एक है उसके ऐसे टुकड़े करने हैं जिनको घटाने पर एक मिले और गुणा कराने पर मिले सात हज़ार चार सौ बयासी। अब दिमाग में कैसा आएगा इतना बड़ा फैक्टर, तो हम चेक करते हैं ऑप्शन को। 87, 82, 84, 89, मतलब ये 80 की रेंज में है। इतना हमें यहाँ पर क्या हो गया, क्लियर हो गया। फिर अगर हम ध्यान से देखें इस चीज़ को, ध्यान से हम देखते हैं इस चीज़ को, तो देखिए हमें क्या मालूम है कि मल्टीप्लाई कराने पर लास्ट में आना चाहिए दो। दो मल्टीप्लाई कराने पर लास्ट में कब कब आता है, जैसे हम करते हैं थ्री इंटू फोर तो ट्वेल्व आता है तो दो आ गया। सिक्स इंटू सेवन कितना होता है, सिक्स इंटू सेवन वो कितना होता है हमारे पास फोर्टी टू यानी टू आ गया। Eight into nine, eight into nine कितना होता है सेवेंटी टू यानी कि टू आ गया। तो ये चीज़ हुई। तो हम क्या करते हैं, एक बार hit and trial method use करते हैं कि 83 और 84 इनका अगर मल्टीप्लाई करवाए, 83 और 84 का मल्टीप्लाई हम करवाते हैं तो हमें क्या आंसर मिलता है, four into three twelve, carry on one, thirty two, twenty four, fifty six, fifty seven, five, sixty four, five six. तो ये एटी थ्री एटी फोर तो नहीं है। फिर हमने चेक किया eighty six, eighty seven, forty two, four, eight into seven fifty six, eight into forty eight, fifty six and forty eight equals to one zero four and four, eight, ten, eight into eight sixty four, seven four eight two, यानी कि ये हमें मिल गया। तो एट्टी सिक्स और एट्टी सेवन है, तो हमने लिखा है यहाँ पे एट्टी सेवन बड़ा वाला होगा और छोटा वाला कौन है, एट्टी सिक्स। ये हमारे पास दो रूट आ गए। अब क्लियरली बात करके पॉजिटिव इंटीजर की, तो यानी कि नेगेटिव वाला मेरा आंसर नहीं है, तो पॉजिटिव वाला आंसर कौन सा हो गया, प्लस एट सिक्स। तो एक्स की वैल्यू मुझे मिल गई एटी सिक्स और एक्स प्लस वन कितना हो गया, वो हो गया एटी सेवन। और क्वेश्चन में क्या पूछा, which is the greater integer, मतलब बड़ा वाला कौन सा पूर्णांक है, बड़ा वाला इंटीजर कौन सा, तो वो कौन है, एटी सेवन मेरा यहाँ पर हो गया आंसर, यानी कि ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर हुआ करेक्ट। तो I hope आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो इससे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.